दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। ये देखिए Rahul gandhi जी ने क्या ट्वीट किया है। बधाई संदेशों का जवाब देने में व्यस्त narendra modi को। देखिए नाम डायरेक्ट narendra modi इनसे उम्र में दुगना होंगे और उनको डायरेक्ट narendra modi आप। और इन्हीं Rahul gandhi को जब मोदी जी प्राइम मिनिस्टर होकर पार्लियामेंट में गए तो कहा था राहुल जी कैसे हैं आप 2014, आप क्या बोल रहे हैं, बधाई संदेशों का जवाब देने में व्यस्त narendra modi को। Jammu kashmir में निर्ममता से मौत के घाट उतार दिए गए श्रद्धालुओं के परिवारों की चीखें तक नहीं सुनाई दे रही हैं। रियासी, कठुआ और डोडा में पिछले 3 दिनों से 3 अलग अलग आतंकी घटनाएं हुई हैं, लेकिन प्रधानमंत्री अब भी जश्न में मग्न है। देखिए, लेकिन प्रधानमंत्री जी नहीं, narendra modi डायरेक्ट नाम, देश जवाब मांग रहा है। आखिर भाजपा सरकार में आतंकी हमलों की साजिश रचने वाले पकड़े क्यों नहीं जाते? देश जवाब मांग रहा है। इन्होंने क्या ये दिया, जो मरे हैं मृतक उनके पर सहानुभूति नहीं, पाकिस्तान के आतंकवाद की निंदा नहीं की, बांग्लादेश की राष्ट्राध्यक्ष आए उनसे मिलने चले गए, हर एक से मिलना इनका होता है, चाइना के उनसे तमाम उनसे जॉर्ज सोरोस से, मगर पाकिस्तान के लिए ये कुछ नहीं कर सकते। अभी narendra modi जी ने अभी अभी शपथ ली है, कुछ ही दिन हुए, एक हफ्ता भी नहीं हुआ, और ये बयान करके डायरेक्ट प्रधानमंत्री जी को दोषित कर रहे हैं। मतलब कितनी गलत बात। और वो व्यक्ति कर रहा जो कश्मीर समस्या का सबसे बड़ा उत्तरदायी रहा। मैं आपको बता रहा हूँ, इन्हीं के कार्यकाल में सन 65 में कई हजार लोग कश्मीर में मार दिए गए थे, सन 48 में। उसके बाद आपको बता रहे हैं कश्मीरी पंडित सब पलायन कर गए थे। पलायन रुका, आज कश्मीरी पंडित कश्मीर में रहने लगे, आज रहने लगे, वहाँ मतदान किया है, कश्मीरी पंडितों को वहाँ वापस मकान मिले, वहाँ जितने मंदिर सब बंद थे सब मंदिर खुले, टाकीजें खुली, प्लेग्राउंड खुले, और वहाँ पे फिर शिकारा चला, हाउस बोट फिर चला। और Rahul gandhi जी इस तरह की बात कर रहे हैं कि Jammu kashmir निर्ममता से मौत के घाट उतार दिए गए, हजारों सिख 1984 में मार दिया गया था। किनके द्वारा? इन्हीं के पार्टी के नेताओं के आज भी मुकदमे, उनकी चीखें इनको नहीं लग रही हैं। और देखिए भारत ने तुरंत ही कार्रवाई की, तुरंत आज 2 आतंकवादी मौत के घाट उतार दिए गए, तमाम को घेर लिया गया, वहाँ के जाने कितने आतंकवादी मारे गए, 370 हटाई गई। ये इनको ने, इसके पहले क्या होता था, उसी हजरत बल में मस्तगुल आतंकवादी पाकिस्तान से आया था, इन्होंने जाने के लिए रास्ता दिया था। और उस समय तत्कालीन कौन गृह मंत्री मुफ्ती साहब ने, राजीव गांधी ने कहा था ये काम बहुत अच्छा किया, ये काम बहुत अच्छा किया जो उनको आतंकवादियों को रास्ता। तब कितने लोग मारे गए थे, तब इनको चीखें नजर नहीं आ रही थी। और देखिए यही नहीं, सोनिया जी ने पर्सनली राष्ट्रपति से कहा था अफजल गुरु को बेवजह उसको बेचारे को फांसी हो रही। कश्मीर से इन्होंने लेटर, मुख्यमंत्री Congress की सरकार थी और राष्ट्रपति को लेटर दिया गया था कि इनको मर्सी अपील के तहत जीवन दान दे दिया जाए अफजल गुरु को। रातों रात कोर्ट खुलवाई थी इन्हीं सब लोगों ने। और यही राहुल जी के पूरे आदमी, इन सब लोगों ने, यही राहुल जी जेएनयू में अफजल गुरु के लिए मीटिंग हुई थी, उसके शहादत में कार्यक्रम, Rahul gandhi वहाँ अंदर गए थे, वहाँ नारे लग रहे थे, जितने अफजल मारोगे घर घर निकालेंगे। आज ये पोजीशन है, modi government कहती है जितने अफजल घर में पैदा करो वो सबको घुस के। आप देखिए कि हकीकत ये है, कश्मीर समस्या की जो then है, आप किसी से भी पूछ लीजिए, छोटे बच्चे से पूछ लीजिए, किसी बुजुर्ग से पूछ लीजिए, किताबें देख लीजिए, सब में साफ है कश्मीर समस्या की देन सिर्फ सिर्फ जवाहरलाल नेहरू हैं। डॉक्टर अंबेडकर 370 को हटाना चाहते थे, इस बात से मतभेद हुआ था, सरदार पटेल से हुआ था मतभेद। कश्मीर का विलय भी नहीं चाहते थे भारत में, ये सरदार पटेल की हिम्मत थी जो हुआ। पूरा देश ये जानता है, ये बात हम नहीं कह रहे हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू की सगी बहन कैप्टन लक्ष्मी सहगल ने कही थी, दूसरी उनकी एक बहन और थी कृष्णा हाथी सिंह ने बात कही थी। ये बात फिरोज गांधी ने भी एक्सेप्ट की थी, इंदिरा गांधी के हस्बैंड ने, कि 370 हटनी चाहिए। कश्मीर पे अगर कश्मीर को कंट्रोल किसी ने किया है, इसमें कोई शक नहीं। उधर पटेल जी ने कोशिश की थी, इधर अमित शाह और मोदी जी ने कश्मीर में 370 हटाया, अमन चैन कायम कराया, वहाँ मैच होने लगे, लोग फिल्में देखते हैं, वहाँ का राजस्व बढ़ा। आज Rahul gandhi जी घड़ियाली आंसू बढ़ाए। दूसरी जुम्बेदार नहीं इंदिरा जी, तीसरे रहे राजीव गांधी, तीसरे राजीव गांधी। यहाँ से आप अंदाज लगा लीजिए, कश्मीर में एक चीफ मिनिस्टर बनाए गए थे फारूक अब्दुल्ला जी के बहनोई साहब, जीजा जी, शेख अब्दुल्ला के मरने पे उन्होंने कहा था कि ब्रेजनेव के कहने पे मैं बनाया जाऊं। तब रशिया और इंदिरा जी के इतने अच्छे संबंध, उन्होंने खुद कहा था एक चीफ मिनिस्टर ने, गुलशाह ने, जो उनके बहनोई थे, थोड़े दिन के लिए बनाए गए। अब देखिए आज भी भारत का जो नक्शा है ये आज अच्छी पोजीशन में, यहाँ के हिस्से को पार्लियामेंट में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था वो तो ऊसर है, ऊसर है, वहाँ पे घास नहीं उगती। मालूम है लोहिया जी ने क्या कहा था?
नहीं कहना चाहिए। उन्होंने एक व्यक्ति से कहा था, अपनी आप मुझे चांद दिखाइए, मैं उस पर घास उगा दूंगा। लोहिया जी ने कहा था, उस व्यक्ति का नाम लेना शर्म आ रही है। दूसरी आप देखिए, ये कश्मीर में कुछ भी नहीं किया, सिर्फ ये स्थिति जो थी सिर्फ अमित शाह की हिम्मत थी और मोदी जी की, और उसकी वजह थी कि जिस समय पार्लियामेंट में इन्होंने कहा है 370 हटी, जो ही 10 बजे आए, उस समय Congress का जो व्हिप जारी करता है उस राज्यसभा सांसद ने मालूम क्या किया, सबसे तेज उछले, उछल के वो चिल्लाने लगे और भागे अमित शाह की ओर, और उन्होंने कहा हम आपके साथ हैं, मेरा Congress से इस्तीफा, जिसको व्हिप जारी करनी थी। ये एक इतिहास है जब 370 का, और Congress में विद्रोह हो गया था। उस सांसद का नाम था भुवनेश्वर कलिता, उन्होंने तुरंत इस्तीफा उछलने लगे, बोले हम साथ। दीपेंद्र हुड्डा ने भी सपोर्ट किया था, ज़बरदस्त सपोर्ट किया। उनका बाद बोले दिल की बात है, मैं 370 हटाना चाहता हूँ। अब देखिए Twitter पे ही एक ने क्या कहा है, अभय प्रताप सिंह ने, उन्होंने कहा है कि आतंकी इसलिए नहीं पकड़े जाते क्योंकि कई Congress नेता मोदी को हराने के लिए पाकिस्तान से मदद मांगते हैं। कभी sonia gandhi आतंकियों के इनकाउंटर पर रोती हैं तो कभी आतंकियों को मासूम, मजबूर और दवा कुचला बताया जाता है। और Congress नेता कन्हैया कुमार सेना को रेपिस्ट बताते हैं। ये कटु सच है कि Congress नेता, आपको बता रहे हैं, अफजल गुरु को जिसने पार्लियामेंट में हमला किया था, जो कश्मीर को अलग करने की बात, उसके लिए Congress ने रात को 2 बजे सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खुलवाए थे, 2 बजे रात को, और उसका विरोध किया था, फांसी मत दो। ये मतलब देश की स्थिति है। और Rahul gandhi ये फर्जी आंसू बहा रहे हैं, कितनी बड़ी है आप समझ लीजिए। कश्मीर की समस्या की देन जो है सिर्फ इनके परिवार को माना गया, इनकी इतनी आप समझ लीजिए जो लोग मारे गए उनके पर सहानुभूति नहीं, पाकिस्तान को दोष नहीं दे रहे। आप क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तान के राष्ट्राध्यक्ष को आप ट्वीट से बधाई संदेश ले रहे हैं, भाई वो बधाई संदेश लेगा। ये भी कह रहे हैं कि आपने उसकी निंदा नहीं की। अरे आप यहाँ पर भी जब और देश के राष्ट्राध्यक्ष आए तो उनसे आप मिलने चले गए, इंटरनेशनल लेवल पे आपके चाइना के राष्ट्राध्यक्ष सरे हर एक से बातचीत होती है, तो आप भी यही कर लेते। आप क्या डायरेक्ट नहीं झाड़ सकते थे? आप विपक्ष के लीडर हैं। जब विपक्ष के लीडर अटल बिहारी वाजपेयी भी थे, उन्होंने बेनज़ीर को डायरेक्ट फ़ोन करके कहा था कि खबरदार ये तुम गलत कर रही हो, ये उन्होंने कहा था पार्लियामेंट में, विपक्ष के लीडर थे, उसके बावजूद भी उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में कहा था। आप क्यों नहीं कह सकते? आप चाइना के राष्ट्रपति उनसे मिल लेंगे, वहाँ पर जाकर के उन सबसे मिल रही, बांग्लादेश के उनसे बड़े उससे गले मिल रही हैं, परंतु यहाँ बोलने में आपको वो लग रहा। ये सिर्फ एक राजनीतिक फ़ायदा उठाने की चाल है। और आपको बताना जो भी ये है इस तरह का बयान देना, ये मणिशंकर अय्यर खुलेआम Congress का उसका खुलेआम पाकिस्तान का समर्थन करते हैं, कभी भी इन्होंने कुछ नहीं कहा। आपको बता रहे पाकिस्तान मारने वाले हैं जिसमें एक हिंदू समाज के बच्चे, महिलाएं मारी गई, उसके प्रति इन्होंने सहानुभूति नहीं कराया और आतंकवादियों के खिलाफ कुछ नहीं बोले। ये करना है मोदी जी को उसमें दोष देना है। तो ये बड़ा इसका लोगों ने बड़ा गलत वो लिया है। राहुल को ऐसा नहीं बोलना चाहिए और इस चीज़ में राहुल को अफसोस करना चाहिए कि और मुद्दे देनी चाहिए, और बड़े मुद्दे हैं उस पर नहीं बोले। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।